लंका के राजा रावड की पत्नी मंदोदरी किसकी पुत्री थी बहुत सुन्दर दानव राज मैं की पुत्री मंदोदरी थी बहुत सुन्दर टीम नंबर चार इन्हों में इसको बोनस पॉइंट का उत्तर दिया है आपके पास हम दूसरा प्रश्न आ रहे हैं कि रामचरित मानस में रावड की जो पत्नियां हैं उनमें मंदोदरी के अलावा किसी एक पत्नी का आपको नाम बताना है इसका उल्लेक इसमें मिलता हो कि रावड की तलवार का नाम क्या था कि बिलकुल सही है चंद्रहास चंद्रहास जो रावड की खड़क थी उसका नाम सा चंद्रहास आपके पास आपके पास दूसरा पश्न आ रहा है रावड की जो चंद्रहास खड़क थी वो रावड को किस ने दी थी भगवान शिव ने दी थी बिलकुल between जवाब बिल्कुल सही जवाब आप इनको दे दिए रावण के किनी छे पुत्रों के नाम बताईए नाम उसका अठिब्रंस हो रहा है सही है बिल्कुल छे तक बहुत बढ़िया पहुंची हो बढ़िया आपको बताना है बहुत राम के धनुष का नाम उन्होंने यूद्ध गिया था रावण को मारा था कि सारेंग नहीं है अब भगवान राम के धनुष का नाम सारेंग नहीं है कि ऑडियान से पूछ नहीं है कि बिल्कुल सही है भगवान राम के धनुष का नाम पोलन की दंड़का रेंड में राम ने खर और दूशन का बद किया था यह असुर राज खर का एक पुत्र जो बहुत पराक्रमी था वो रावण के युद्ध के दर्मयान रावण की सेना की तरफ से लड़ा था राम से आपको उस असुर का नाम बताना है जो दैत्राज खर का पुत्र था उसकी माता ने प्रतिक्या की थी कि जब तुम राम का मस्तक लाओगे तभी अपने पती का तुम स्राथ धौर तरपन करोगे तब तक नहीं करोगे इसलिए वो रावण की सेना में पहुँचकर वहां से रावण की तरफ से राम से युद्ध करने आया था उस घर के पुत्र कंदाना है सुछय पानि उनका नाम था मकराक्ष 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 कि भडर चार हैं कि ए ह나ं तो बताना यह है रामचरित में जौपाई है कि उसे अपने मुख का आकार कितना वड़ा किया था सव योजन सहसर नहीं सव सत जोजन तेही आननकीना अतिल गुरूप पवन सुतलीना अब दन पैठी पूनी बाहर आवा मांगा बीदा ताही सिरुनवा ठीक है अगला पश्ण मारा आपके पास आपको बताना है कि रावण के सबसे विश्वास पात्र गुप्दचर का नाम क्या था तो देवताओं ने देखा कि राम नंगय पैर और जमीन पर रावण के पास बहुत बढ़िया रथ तो देवताओं ने एक रथ मेजा राम के लिए आपको प्रश्ण हमारा यह है कि आपको उस रथ के सार्थी का नाम बताना है तीम नंबर चार रथ सार्थी का नम था मा तली मा तली ठीक है यहीं अपने युग्द भूमी में रथ को लेकर आये थे भगवान इंद्र की याग क्या नुशार्थ प्रश्ण आपके पस जिसके अधों में भगवान रामने श्रिवदनुस तोडा उसके बाद परशुराम जी आये थे परशुराम जी इस परवद पर निवास करते थे जहां remaining है मरंगभूंगी पर आए यह था है पर आपको यह अ συस्थान का नाम बताना नहां किर मैं Hybrid मता महेंद की संदर महेंद वर्वात आपको प्रश्ण है आपके जिए आपकी नया कि जब लक्षमण मूर्चित हो गए हनुमान जी संजीविनी मूती लेने गए इस बीच रावण को पता चला रावण ने अपने एक विशेश असुर को हनुमान जी का रास्ता रोकने के लिए भ काल नेमी काल नेमी वह सुंगा है जब भगवान राम बन जा रहे थे तो रास्ते में उनके एक मित्र मिलेजी ने वह मित्र और सखा भी कहते थे उनका नाम था निसाद राज गुह आपको बताना है उनकी राजधानी क्या थे स्रंग बेरपुर कि रावाद के पास में है स्रंग बेरपुर वो निसाद राजभुर की राजधानी थे सीता हरण के समय रावड ने एक राक्षास को सौर्ण मरग बना के भेजा था कि तुम जाओ और सीता जी कहेंगी आपका सिकार करने के लिए तब राम जाएंगे फिर हम उनका हरण करेंगे तो जो राजधा सौर्ण मरग बना था उसका नाम बताना है मरी बना हुआ सौर्ण मरी बहुआ सौर्ण मरी बहुआ सौर्ण